हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रियलमी की तरफ से। एक है Realme 7 Pro, ये आपको मिल जाएगा उन्नीस हज़ार का। दूसरी तरफ है Realme Narzo 30 Pro, जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया Realme ने सत्रह हज़ार का। तो दोनों में दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं Realme 7 Pro के साथ क्या-क्या दिया गया है उन्नीस हज़ार में। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। एक मिल जाता है बहुत अच्छी क्वालिटी का कवर, क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये एक टाइप सी केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। टाइप सी केबल मिल जाती है बहुत अच्छी क्वालिटी की इसके साथ। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों बहुत बड़ी खूबी ये है, इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो दिया गया है, लेकिन बॉक्स के अंदर आपको नॉर्मल फास्ट चार्जर नहीं मिलता। पैंसठ वाट का दिया गया है इसके साथ, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। तकरीबन आधे घंटे के आसपास ये मोबाइल हंड्रेड परसेंट चार्ज कर देगा। तो चार्जर आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है इस मोबाइल के साथ। दोस्तों ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 7 Pro के साथ उन्नीस हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। चार्जर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ये काफ़ी बड़ी खूबी है। चलिए देखते हैं अगर आप दो हज़ार कम खर्च करते हैं तो Narzo 30 Pro के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं इसको, इसके बॉक्स में भी आपको सबसे पहले रखा हुआ मिल जाता है एक मिनी बॉक्स ही उसी तरीके से, जिसमें अंदर की तरफ आपको दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। बाकी दोस्तों कवर जो मिलता है Realme Narzo 30 Pro के साथ वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है। दोनों के साथ आपको कवर्स बहुत अच्छे दिए गए हैं। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है बिल्कुल उसी तरीके के लुक में डेटा केबल जैसी आपको Realme 7 Pro के साथ मिल जाती है। ये भी एक टाइप सी केबल है, तो डेटा केबल आपको दोनों के साथ एक जैसी दी गई है बहुत अच्छी क्वालिटी में। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, बिल्कुल उसी तरीके के लुक में, काफ़ी हैवी चार्जर है ये भी 7 Pro के चार्जर की तरह। लेकिन दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक 30 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर मिल जाता है। तो इस चीज़ का फ़र्क है, इसके साथ आपको 30 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है, Realme 7 Pro के साथ आपको पैंसठ वाट का मिलता है। तो दोस्तों देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो दोनों के साथ आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। 2000 Realme 7 Pro की कीमत ज़्यादा है तो उसके अंदर आपको चार्जर की खूबी और ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन की जो क्वालिटी मिलती है वो एक जैसी ही दी गई है, प्लास्टिक के टाइप की। स्क्रैचेस दोनों के बैक पैनल पे काफ़ी कम आते हैं। वैसे कीमत ज़्यादा है दोनों की, तो अगर ग्लास डिज़ाइन होता गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ तो बहुत अच्छा रहता। लेकिन दोनों के अंदर आपको मैट फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है, तो क्वालिटी प्लास्टिक के टाइप की तो है, लेकिन दोस्तों काफ़ी प्रीमियम है। ब्लू टाइप का कलर आप देख सकते हैं ब्लैक शेड के साथ Realme 7 Pro का कैसा लग रहा है, और सिल्वर टाइप का कलर आपको मिल जाता है Narzo 30 Pro के अंदर, जो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है।
Realme 7 Pro का कलर भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Realme 7 Pro में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका बत्तीस मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Realme Narzo 30 Pro में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, तीसरा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको Narzo 30 Pro के अंदर भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है Realme 7 Pro के अंदर ही। कैमरे को लेकर यह और ज़्यादा अच्छा है Narzo 30 Pro से। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, अब क्वालिटी तो दोनों में सेम है जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी आपको किसका कलर ज़्यादा अच्छा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे Realme 7 Pro का ब्लू कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया, ब्लैक शेड के साथ बहुत अच्छा लग रहा है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों के अंदर आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है, लगभग 6.5 इंचेस की, 6.4 इंचेस की डिस्प्ले है वैसे Realme 7 Pro के अंदर। लेकिन दोस्तों डिस्प्ले साइज़ को लेकर लगभग दोनों एक जैसे हैं, हल्का सा बड़ा है Narzo 30 Pro। लेकिन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है डिस्प्ले की क्वालिटी, और डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कलर्स ब्राइटनेस में कौन सा मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है मैं आपको दिखा देता हूँ। बात करें उससे पहले यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको एक जैसा ही मिलता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है। दोस्तों Narzo 30 Pro की डिस्प्ले में आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, जो कि आपको Realme 7 Pro में नहीं दिया गया। तो जब आप यूज़ करते हैं Narzo 30 Pro को तो आपको काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है Realme 7 Pro के कंपैरिजन में। ये खूबी आपको Narzo 30 Pro के डिस्प्ले में ज़्यादा अच्छी दी गई है। लेकिन Realme 7 Pro में AMOLED display है, Narzo 30 Pro में आपको IPS display दी गई है। दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन दोनों के अंदर आपको एक जैसा दिया गया है, पंच होल कैमरे वाला। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर, लेकिन कैमरे का साइज़ और ज़्यादा छोटा है Realme 7 Pro के अंदर। बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले के कलर्स के बारे में तो उसके अंदर कोई भी कॉम्पिटिशन नहीं है। Realme 7 Pro की डिस्प्ले बहुत ज़्यादा अच्छी है Narzo 30 Pro की डिस्प्ले से। फ़र्क आप देख सकते हैं, Narzo 30 Pro से आपको ज़्यादा बढ़िया डिस्प्ले मिल जाती है Realme 7 Pro के अंदर ही, और यही चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वालिटी। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों को तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। 7 Pro में तो आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, लेकिन Narzo 30 Pro में आप तीनों चीज़ एक साथ नहीं लगा सकते, इसमें कमी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों में बिल्कुल सेम जगह पर। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में पावर के बटन्स। Narzo 30 Pro में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में दिया गया है, ये जो पावर का बटन है यही फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। 7 Pro के अंदर आपको Realme के डिस्प्ले के अंदर दिया गया है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में नॉइज़ कैंसिलेशन माइक मिल जाता है, ये दोनों में खूबी है। और दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉयड का 10 वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। Narzo 30 Pro में आपको सत्रह हज़ार में मिलती है, छः जी बी रैम चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। उन्नीस हज़ार में Realme 7 Pro में आपको दी गई है, छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम दोनों में बराबर है।
स्टोरेज आपको डबल मिल जाती है 7 Pro के अंदर। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Realme 7 Pro में आपको दिया गया है Snapdragon 720G processor, Narzo 30 Pro में आपको दिया गया है MediaTek का Dimensity 800U processor. अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, तो ये दोनों ही मोबाइल्स हैवी यूज़ के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हैं। दोनों के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको परफॉर्मेंस ही बहुत ज़्यादा अच्छी चाहिए तो ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा फ़र्क है इन दोनों के अंदर, Narzo 30 Pro के अंदर आपको 5G का सपोर्ट मिल जाता है। ये मोबाइल 5G है जो आपको Realme 7 Pro नहीं मिलता। इस चीज़ का बहुत बड़ा फ़र्क है। Narzo 30 Pro की कीमत भी 2000 कम है और ये खूबी इसके अंदर आपको बहुत बड़ी मिल जाती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो Realme 7 Pro में आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की, Narzo 30 Pro के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको नॉर्मल ही मिलता है। बाकी Realme 7 Pro में ये खूबी और ज़्यादा अच्छी है, चार्जर बहुत ज़्यादा फास्ट दिया गया है इसके साथ। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस में ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो डिज़ाइन के अंदर क्वालिटी में तो फ़र्क नहीं है, दोनों एक जैसे हैं, आप दोनों में से कोई से भी ले सकते हैं जिसका कलर आपको ज़्यादा पसंद आया हो। लेकिन दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी चाहिए तो आप Realme 7 Pro लीजिएगा, डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। इसी के साथ अगर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा चाहिए तो भी आप Realme 7 Pro खरीदिएगा, कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको और ज़्यादा अच्छी मिल जाती है Narzo 30 Pro से। इसी के साथ अगर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं, दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल हैं बैटरी को लेकर। लेकिन Realme 7 Pro के साथ आपको एक और खूबी ज़्यादा अच्छी ये मिल जाती है, चार्जर बहुत ही ज़्यादा फास्ट दिया गया है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बढ़िया चाहिए तो भी आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं, दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको 5G ही स्मार्टफोन चाहिए तो आप Narzo 30 Pro ही खरीदिएगा, ये खूबी इसके अंदर आपको दी गई है। तो डिज़ाइन के अंदर, बैटरी में, प्रोसेसर में ये तीन खूबियाँ तो दोनों के अंदर ही बढ़िया हैं। लेकिन इन तीन चीज़ों के अलावा Realme 7 Pro में तीन चीज़ें और ज़्यादा अच्छी दी गई हैं। एक तो कैमरा ज़्यादा अच्छा है, दूसरा डिस्प्ले ज़्यादा बढ़िया है और तीसरा चार्जर ज़्यादा फास्ट दिया गया है। Narzo 30 Pro के अंदर एक खूबी ज़्यादा बड़ी है, ये मोबाइल 5G है। तो दोस्तों देखा जाए तो Narzo 30 Pro आपको एक चीज़ में ही अच्छा मिलता है जो कि है 5G का सपोर्ट। लेकिन 7 Pro तीन चीज़ों में ज़्यादा बढ़िया है, कैमरा, डिस्प्ले और ज़्यादा अच्छा चार्जर। तो क्वालिटी वाइज देखा जाए तो ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों मोबाइल्स में Realme 7 Pro ही। मुझे भी दोस्तों पर्सनली यही मोबाइल पसंद आया और मैं आपसे यही कहूँगा अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है तो क्वालिटी वाइज Realme 7 Pro ही ज़्यादा बढ़िया है, आप 7 Pro ही खरीदिएगा। बाकी दोस्तों अगर आपको 5G smartphone ही लेना है तो आप Narzo 30 Pro भी ले सकते हैं। बाकी दोस्तों पर्सनली मुझे Realme 7 Pro ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि इसमें जो तीन खूबियां हैं वो मुझे पर्सनली ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगी Narzo 30 Pro की खूबी से। आप बताइएगा दोस्तों फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।